है दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी दोस्तों। आज फिर हम हाजिर हैं एक नई क्लास के साथ। जैसा कि हम लेके सीरीज इस समय चल रहे थे, आपके 2021 में होने वाले जितने भी पेपर थे उसमें जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आए हुए थे उन क्वेश्चनों को, क्योंकि वैसे ही क्वेश्चन अब आगे के एग्जामों में आने वाले हैं दोस्तों। क्वेश्चन कैसे होते हैं या किस प्रकार के हो रहे थे, मैं पिछले दो तीन क्लासों में बात कर चुके हैं। आज फिर हम कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं, उन पर बात करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से देखिएगा पूरी वीडियो को दोस्तों। पहले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि तीन बक्सों ए बी सी, तीन बक्से हैं, ए है, बी है और सी है। इसमें जो रेशियो बता रहा है वो बता रहा है पाँच संबंधे सात संबंधे ग्यारह का के अनुपात में गेंद रखी है। गेंद है और तीन बक्से हैं ए बी सी, उनमें किसी में पाँच संबंधे सात संबंधे ग्यारह के अनुपात में है। और तीनों बक्सों में गेंद की कुल संख्या, अगर कुल संख्या की इसकी बात करें तो वो 92 आपको दे रखा है दोस्तों। इनकी कुल संख्या 92 है कुल मिला करके, और उनका रेशियो पाँच संबंधे सात संबंधे ग्यारह है। यदि कह रहा है कि चार गेंद को बॉक्स बी से बॉक्स ए में डाल दिया जाता है, ठीक है, और आठ गेंद को बॉक्स सी से बॉक्स ए में डाल दिया जाता है, तो इन तीन बक्सों ए बी सी में गेंदों का नया अनुपात क्या होगा? तो पहले तो हम पता करें कि इस समय जब ये लेन देन नहीं की गई है उस समय ए और बी और सी में कितने कितने गेंद हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम अनुपातों का सम कर लेते हैं दोस्तों। अगर इन अनुपातों का सम कर ले तो सात पाँच बारह और ग्यारह कितना होता है, तेईस होता है। इसका मतलब ये तेईस अनुपात, ये तेईस अनुपात कितना के बराबर होगा दोस्त, बावन के। इसका मतलब हम काट दें तो एक अनुपात का मान कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। एक अनुपात का मान चार, इसका मतलब पाँच चौक को कितना हो जाएगा, बीस। <clears throat> मतलब यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ए बी जो सी हैं उनके जो वैल्यू हो जाएंगे ये हो जाएगा बीस और ये कितना हो जाएगा दोस्तों, सात चौक को अट्ठाईस, और सी में गेंद की संख्या अगर हम देख लें तो ग्यारह चौक को चौवालीस हो जाएगा। एक अनुपात चार के बराबर हो गया तो पाँच अनुपात कितना, बीस के बराबर हो गया, सात अनुपात आपके अट्ठाईस के बराबर, ग्यारह अनुपात आपके चौवालीस के बराबर हो गया। तो क्लियर है। अगर ये गेंदें ए बी सी में इस समय हैं जब कि लेन देन नहीं की गई थी, लेकिन अब लेन देन किया जा रहा है, क्या लेन देन किया जा रहा है जरा इसके बारे में देखते हैं। यदि चार गेंद को बॉक्स बी से बॉक्स ए में, मतलब बी से चार गेंद निकाल लिया जाता है, माइनस कर दिया, और ए में चार गेंद क्या कर दिया जाता है, प्लस कर दिया। आगे कह रहा है कि आठ गेंदों को बॉक्स सी से बॉक्स ए में, मतलब सी में से कितना निकाल दिया जाएगा, आठ, आठ निकाल दिया जा रहा है, और इसमें फिर आठ गेंदें वो डाल दी जा रही हैं। अब इस परिस्थिति में देखें इसमें कितनी गेंद हो जाएंगी, तो बीस चार चौबीस, आठ कितना हो जाएगा, बत्तीस गेंद, और इसमें देखेंगे तो चौबीस गेंद, और इसमें देखेंगे दोस्तों तो हो जाएगा यहाँ पे छत्तीस गेंद ना, चौदह में से आठ गया छः, यहाँ पे तीन, छत्तीस गेंद। पूछा है एबीसी गेंदों में क्या अनुपात है, तो अनुपात की बात करते हैं तो अनुपात लगा देते हैं और किसी नंबर से कट रहा है तो काट देंगे। चार बट्टे बत्तीस, चार छक्के चौबीस, चार नवा छत्तीस, आठ संबंधे छः संबंधे नौ। विकल्प नंबर आपका आठ संबंधे छः संबंधे नौ, विकल्प नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्त, राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो की बारी है। बात समझ में पहला क्वेश्चन आपको आया होगा अच्छे से। क्वेश्चन नंबर बी की बारी है, मतलब दूसरे की बारी है। तो एक इत्र का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य दिया है दोस्तों 720, सीपी दे दिया है 720। यदि इस पर एक दुकानदार, मतलब इस 720 पर कह रहा है कि एक दुकानदार द्वारा दी जाने वाली छूट 15% है, मतलब ये 15% यदि इस पर छूट दे देगा, 15% छूट देगा दोस्त, तो कितना परसेंट वो लेगा, 85%। इसका मतलब हम इसका 85% निकाल दें तो पता चल जाएगा कि दुकानदार ने उस आदमी से कितने रुपये लिए पंद्रह परसेंट छूट देने के पास। तो वही तो मुझसे पूछ रहा है कि इत्र का विक्रय मूल्य, मतलब कितने रुपये का वो बेचा। बस इसको आप सॉल्व कर ले दोस्तों, जीरो से जीरो तो कटेगा, पाँच से काटेंगे सत्रह, पाँच से काटेंगे दो, दो से काटेंगे छत्तीस आएगा दोस्तों। अब छत्तीस का सत्रह में हमको क्या कर लेना है, मल्टीप्लाई कर लेना है, गुणा कर लेना है। सत्रह छक्का एक सौ दो, एक सौ दो ऐसे लिखा जाता है दोस्तों, एक सौ दो, एक सौ दो को दो ले लिया, दस क्या हो जाएगा, हासिल हो जाएगा। सत्रह तिया इक्यावन और दस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह छक्का एक सौ दो को दो यहाँ पे लिखना था, और सत्रह तिया इक्यावन और दस कितना हो जाएगा, इकसठ। छः सौ बारह इसका आंसर, विकल्प नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा दोस्तों। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन की बात है, कह रहा है कि एक दशमलव दो और दस दशमलव आठ का मध्यानुपाती, शब्द है मध्यानुपाती दोस्तों, मध्यानुपाती। और एक और शब्द दिया गया है जीरो दशमलव दो और एक दशमलव दो का तृतीया अनुपाती, तृतीया अनुपाती, ठीक है दोस्तों, तृतीया अनुपाती क्या दिया गया है, तृतीया अनुपाती। दो चीज आपको यहाँ पे निकालनी है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अगर दो दो मान दे करके ए और बी दे करके, दो मान दे करके आपसे मध्यानुपाती पूछता है तो आप सीधे करेंगे करड़ी में ए बी, ए और बी के मल्टीप्लाई का वर्गमूल ले लेंगे। ए और बी का दो मान जो दिए गए उनका गुणा करके उनका क्या निकाल लेंगे, वर्गमूल, ठीक है। और तृतीयानुपाती और दे के पूछता है तो दूसरे वाले का स्क्वायर करके पहले वाले से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे दोस्तों। दूसरे वाले का स्क्वायर करके पहले वाले से क्या कर देंगे, भाग दे देंगे, तो ये आ जाएगा आपका तृतीयानुपाती। अब आते हैं सवाल पे, मध्यानुपाती किसका मध्यानुपाती दोस्तों, एक दशमलव दो और इतना, मतलब एक दशमलव दो और किसका, दस दशमलव आठ का। तो मध्यानुपाती के लिए अभी मैंने आपको क्या बताया कि मध्यानुपाती के लिए क्या करेंगे, करड़ी में कर देंगे एक दशमलव दो गुणे दस दशमलव आठ, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हमको क्या करना है, दशमलव को आप भूल जाइए, दशमलव का गुणा आप जानते होंगे कि गुणा करते वक्त दशमलव को भूल जाता है, मल्टीप्लाई करने के बाद फिर दशमलव के बारे में सोचा जाएगा। बारह का गुणा आठ में बारह अट्ठे छियानवे को छः हासिल नौ, बारह सोनाई सोना और नौ हासिल जोड़ देंगे और फिर बारह एक कम बारह हो जाएगा दोस्तों। एक अंक इसका दशमलव, एक अंक इसका लगा देंगे, दो अंक पे दशमलव। अब आइए गौर से, बहुत अच्छी बात समझिए यहाँ पे। अब वर्गमूल की बारी है। बारह सौ छियानवे दोस्तों, आपको पता होगा, अगर हमने बार बार बोला है कि आपको पचास तक वर्ग मुजबानी याद करने हैं और बीस तक क्यूब मुजबानी और बीस तक पहाड़े याद करने हैं, अगर इतना आपका है, आप देखेंगे मैथ के कैलकुलेशन आपके बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। जैसा कि आप देख रहे हैं बारह सौ छियानवे आपको पता है, दशमलव को छोड़ देते हैं और स्टार्टिंग में जब हमको अगर देखना होता है वर्गमूल तो हम बस ये देख लेते हैं कि दशमलव सम अंक पे लगा है, सम का मतलब दो अंक पर, चार अंक पे, छः अंक पे, आठ अंक पे। अगर ऐसा दशमलव लगा है और नंबर किसी का वर्ग है तो समझिए उसका वर्गमूल हम मुँह जबानी निकाल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे बारह सौ छियानवे एक पूर्ण वर्ग संख्या है, किसका वर्ग है, छत्तीस का, मैंने छत्तीस लिख दिया। वर्ग जो दशमलव लगा हुआ था उसमें दो अंक पे लगा हुआ था, तो इसके जस्ट आधे पे दशमलव लग जाएगा। वर्गमूल में किस पे लगेगा, आधे पर, तो दो का आधा एक, एक अंक पे दशमलव। इसका मध्यानुपाती का मान तीन दशमलव क्या आ गया, छः आ गया दोस्तों। तृतीय अनुपाती आप निकालना है और तृतीय अनुपाती जो आपको निकालना है वो किसका निकालना है, ध्यान दीजिएगा, इसका और इसका। तो आपका ए का मान क्या हो जाएगा, ये का मान तो ये हो जाएगा और बी का मान है तो बी का स्क्वायर मतलब एक दशमलव दो गुणे एक दशमलव दो, अब बटा नीचे क्या हो जाएगा जीरो दशमलव दो, यही तो बी का स्क्वायर बटे ए। अब ध्यान दीजिए एक अंक पे दशमलव दो से काटेंगे इसको, दो छक्के बारह, एक अंक पे दशमलव ये था ये भी हट गया, एक अंक पे दशमलव इसका भी हट गया, बात खत्म, इसका दशमलव बचा हुआ है तो बारह छक कितना हो जाएगा बहत्तर, और इसमें एक ही अंक पे दशमलव लगा दिया। अब आपका बोला है कि अनुपात ज्ञात करना, इसका मध्यानुपाती जो आया हुआ है तीन दशमलव छः और और इसका तृतीय अनुपाती जो आया है सात दशमलव दो। तो आपको मालूम है एक अंक इसमें भी एक अंक इसमें भी दशमलव है तो उसका कोई मतलब नहीं है, हट गया। छत्तीस एक कम छत्तीस, छत्तीस दूना के बहत्तर, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कितना दोस्तों, एक संबंधे दो, एक संबंधे दो आपका हो जाएगा इसके मध्यानुपाती और तृतीयानुपाती का अनुपात, जो कि विकल्प नंबर आपका डी क्या हो जा रहा है, राइट हो जा रहा है दोस्तों। अभी तक दोस्तों तीन क्वेश्चन तक हम देख चुके थे, आपको पता होगा तीन क्वेश्चन तक आपने बहुत सारी चीज़ें को सीखी, अनुपात से रिलेटेड क्वेश्चन सीखे आप, क्रय मूल्य विक्रय मूल्य मतलब प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन भी देखे, यहाँ पे मध्यानुपाती अनुपात से रिलेटेड मध्यानुपाती और तृतीयानुपाती भी देखा, अनुपात से चीज़ें भी सीख रहे हैं आप, मध्यानुपाती साठ में कैसे निकालेंगे, तृतीयानुपाती कैसे निकालेंगे। अब हमारी बारी है चौथा क्वेश्चन जो कि Divisibility rule पर आधारित है, कह रहा है कि four Y six eight eight four eight zero five X six किससे डिवाइड है दोस्तों, 72 से। 72 का मतलब जो 8 और 9 से कटेगा, जो नंबर 8 से भी कटेगा मतलब 8 से भी डिविजिबिलिटी का रूल लगेगा और 9 से भी डिविजिबिलिटी का रूल लगेगा। मैंने मैं Divisibility rule भी आपको पढ़ाई है दोस्तों, और Divisibility rule पर बहुत अच्छे अच्छे टाइप के क्वेश्चन जो 2021 में आए हुए हैं उनको भी बताया है, उसका लिंक मैं वीडियो में दे दूंगा, उसको फिर से चला के एक बार आप देख लेंगे तो ऐसे क्वेश्चन उसमें ऑलरेडी आप पढ़ चुके होंगे। आते हैं कि अब आठ से कटने का Divisibility rule यदि हम लगाएं तो आठ से Divisibility rule होता है कि लास्ट के तीन अंक आठ से कट जाए, पूरे से मतलब नहीं होता है, लास्ट के तीन अंक आठ से कट जाए। तो आते हैं, अगर हम देखें यहाँ पे तो पाँच यक्स छः है। हम छोटे सोचेंगे कि छोटा से छोटा यहाँ पे नंबर हम क्या रख दें जो कि आठ से कट जाए। तो हम सोच रहे हैं कि आठ पचे चालीस, आठ छक्के अड़तालीस, आठ सते छप्पन। यदि मैं ज़्यादा बार भाग ले जाऊंगा, छप्पन बार अगर ले जाता हूं तो मुझे यहाँ पर क्या लेना पड़ेगा, सात लेना पड़ेगा, ताकि छप्पन घटाने पर एक बचेगा और छः बगल में तो आठ दूना के सोलह, सात लेना पड़ेगा। एक ये हो सकता है, या अगर इसके अलावा मैं छोटी से छोटी संख्या पे आऊँ तो छोटी से छोटी संख्या पे आऊँगा तो मैं सोचूंगा कि छप्पन से पहले कौन सा नंबर है जो आठ से कट जाएगा, तो वो मैं सोच रहा हूँ अड़तालीस है। तो अगर मैं यहाँ पे अड़तालीस घटाऊँ और ऐसा यहाँ पे नंबर मुझे रखना होगा जिसमें से घटाऊं तो यहाँ पे जो आए ये इसके साथ मिल करके आठ से कटता नजर आए। तो मैं देख रहा हूँ अगर मैं तीन ले लेता हूँ तो यहाँ पे तेरह में से आठ गया पाँच, और ये छप्पन जो हमारा होगा ये आठ से कट जाएगा, तो आठ सते क्या हो जाएगा छप्पन। समझ रहे हैं आप? या तो मैं तीन ले सकता हूँ या तो मैं क्या ले सकता हूँ, सात ले सकता हूँ। मैं देख लेता हूँ किस पे हमारा आंसर आएगा। ओके, इसको मैं यहीं पर छोड़ देता हूं। अब मैं आता हूं इसमें Divisibility rule नाइन का लगाने के लिए। नाइन का Divisibility rule क्या कहता है दोस्तों, आप देखिए यहां पर क्या सोचे हैं, तीन सोचे हैं या सात सोचे हैं, ध्यान से बात को समझिएगा। नाइन से Divisibility rule कहता है कि अगर अंकों का जोड़ नौ से कट जाए, आइए जोड़ते हैं, पाँच और चार, पाँच और चार नौ से कट गया, नौ से जोड़ कटता जाएगा, हटाते जाएंगे। अब देखिए छः चार दस आठ अट्ठारह खत्म हो गया। अब हमारे जो बचा उसको देखिए आठ आठ सोलह, सोलह अगर इसमें से हम ले लेते हैं कितना, दो ले लें तो अट्ठारह हो जाएगा, तो ये सब भी खत्म हो जाएंगे, इसमें का चार बच जाएगा। अब इसी के साथ हमको सोचना है, अगर चार में तीन जोड़ेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अगर तीन लेते हैं तो ये हो जाएगा सात और हमको यहाँ पे y की जगह पर दो हो जाएगा। अगर चार में सात जोड़ेंगे दोस्तों, चार में अगर हम सात जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह, और यहाँ पे मुझे क्या आ जाएगा, देखिए चार तीन सात, तो सात में अगर दो जोड़ देंगे तो नौ, नौ नौ से कट जाता है। अगर मैं सात लेता हूं तो चार और सात कितना होगा ग्यारह, और मुझे ऐसा नंबर यहाँ पे लेना पड़ेगा जो नौ से कटे, तो वो लेना पड़ेगा मुझे क्या, सात, तभी तो नौ से कटेगा। अब देखिए ये भी मान अगर सात पहले कंडीशन में आए जब तीन लिए थे, ये तीन ये दो, और हमसे पूछा क्या है दोस्त, करड़ी में यक्स वाई का मान, तो तीन गुणे दो बराबर हो जाएगा करड़ी में छः। पहली पहली मान लिए हैं, इसका तीन लिए तो इसका दो लेना पड़ा, तो छः विकल्प में तो मिल रहा है। अगर अगला इसका सात लेना पड़ा, इसका भी सात लेना पड़ा, तो ये हो जाएगा सात गुणते सात बराबर सात सते उनचास, बाहर निकल के हो जाएगा सात, जो कि विकल्प में नहीं दिख रहा है। संभव था कि सात भी आंसर हो जाए, संभव था, बट आपको कौन सा विकल्प मिल रहा है, विकल्प नंबर सी आपको हो जाएगा करड़ी में छः। जब आप यहाँ पे एक्स की जगह पे तीन लेंगे तो वाई की जगह पर क्या लेना पड़ेगा, दो लेना पड़ेगा दोस्तों। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच की बारी है और पांचवें क्वेश्चन को भी देखने की कोशिश करते हैं। पांचवा क्वेश्चन कहता है सात दशमलव दो किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता एक व्यक्ति एक पुल को पच्चीस सेकंड में पार कर जाता है, पुल की लंबाई बताइए। चलिए लंबाई या जिसको हम क्या कहते हैं दोस्तों, दूरी। हाँ, लंबाई या दूरी बराबर चाल गुणे समय होता है, चाल गुणते समय। आदमी की चाल दिया है सात दशमलव दो किलोमीटर प्रति घंटा और कैसे मिनट में पार कर रहा है, पच्चीस मिनट। मिनट है दोस्तों, इसको घंटा में बदलेंगे तो साठ से भाग दे दे, क्लियर है। हालांकि आंसर मीटर में पूछा है, हम बाद में बदल लेंगे मीटर में। अब ये भी घंटा हो गया तो घंटा से घंटा तो खत्म हो जाएगा दोस्तों, किलोमीटर में आंसर आएगा। मतलब ध्यान से देखें तो पाँच पचे पच्चीस, अगर पाँच से काट लें तो कितना हो जाएगा बारह, और बारह छक्के बहत्तर तो दशमलव छः, छः पच्चे कितना हो जाएगा तीस, और एक अंक पे दशमलव लगा लिया, ये दशमलव एक अंक पे है, तो ये आ गया तीन किलोमीटर। तीन किलोमीटर का मतलब होता है एक किलोमीटर बराबर एक हज़ार मीटर, इसलिए तीन हज़ार मीटर हमारा क्या हो जाएगा दोस्त, आंसर हो जाएगा। किस नियम से हमारा, लंबाई या दूरी बराबर चाल गुणे समय से। तो हम ये समझ पाए दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए, और आपको वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो हमें अगर आप कहें तो क्वेश्चनों की संख्या पाँच से दस की जाएगी, और अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर करिए, लाइक करिए दोस्तों। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।